हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से My Exam यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए Lucent Computer, ठीक है। इससे पहले हमने लूसेंट जीके भी स्टार्ट कर रखी है 1000 क्वेश्चन की। तो इस सीरीज़ में हम क्या करेंगे, लूसेंट जो कंप्यूटर है उसकी 500 क्वेश्चन की सीरीज़ करेंगे, ठीक है। इसमें जो आपकी लूसेंट बुक है उसका जो निचोड़ है पूरा हम सभी करेंगे। हर एक पार्ट में हम 50 क्वेश्चन करेंगे, इस तरह से आपके 10 पार्ट टोटल आएंगे, ठीक है। लूसेंट जीके के साथ साथ हम Lucent Computer भी अपनी कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं और तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए और वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए आपको वीडियो कैसी लग रही है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का। हम फर्स्ट पार्ट है हमारा ये कंप्यूटर का, इसमें आपके 50 पार्ट्स और 50 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं आज की वीडियो का, जो है कंप्यूटर, ठीक है। कंप्यूटर के बारे में पूछा आपका कंप्यूटर क्या है, तो बताना। चार ऑप्शन है। आंकड़ों के भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति है, आंकड़ों का विश्लेषण करने में सक्षम है, वह पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है। तो कंप्यूटर की जो है तीनों विशेषताएं होती हैं, ठीक है, ए बी सी, यानी कि सभी के सभी आपके क्या होंगे, कंप्यूटर की विशेषताएं हैं, सभी कार्य वह कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब देश का प्रथम कंप्यूटर साक्षर जिला कौन सा है, ठीक है। तो एर्नाकुलम है आपका, विल्लुपुरम है, तिरुवल्लुर है और मल्लपुरम है केरल में, ठीक है। तो देश का जो प्रथम कंप्यूटर साक्षर जिला है वो आपका कौन सा है, केरल, ठीक है, मल्लपुरम, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इस सीरीज में हम जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं Lucent Computer के वो सभी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था, ठीक है। तो फर्स्ट कंप्यूटर था जो इंडिया का, वो कहाँ पर स्थापित किया गया था ये आपको बताना है। तो ये किया गया था कोलकाता में, ठीक है। अगर आपसे सन पूछे तो आपको बताना 1952 में कलकत्ता में भारतीय सांख्यिकी संस्थान इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट में स्थापित किया गया था, ठीक है। डी ऑप्शन इसका आपका ठीक होगा बिल्कुल। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4, कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है, ठीक है। इनपुट, ठीक है, कंट्रोलिंग, आउटपुट और अंडरस्टैंडिंग। आप सभी को पता है कंप्यूटर में प्रोसेसर होता है जिसमें हम इनपुट देते हैं और वो आपको एक प्रोसेसिंग करके क्या करता है, आपको आउटपुट गिवन प्रदान करता है, ठीक है। तो इनपुट भी करता है, आउटपुट भी करता है और क्या करता है, उनको कंट्रोल भी करता है। तो अंडरस्टैंडिंग जो है कंप्यूटर नहीं करता है, ठीक है। तो डी आंसर इसका ठीक होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 5, वह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को स्वीकार कर सकता है तथा आउटपुट उत्पन्न करता है और परिणामों को भविष्य में प्रयोग के लिए स्टोर करता है क्या कहलाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है। आउटपुट, आउटपुट देता है आपको, क्या करता है, इनपुट आपने दिया यानी कि डाटा की फॉर्म में, और आपको क्या करेगा वो आउटपुट का आपको गिवन करेगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंप्यूटर ही ऐसा है जो आपको ऐसा कार्य कर सकता है, ठीक है। इनपुट लेगा और आपको प्रोसेसिंग करके आउटपुट दे देगा, तो बी आंसर इसका बिल्कुल ठीक होगा।
ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कंप्यूटर के गुण हैं। तो कंप्यूटर के जो आपको गुण बताने हैं, तीव्र गति, त्रुटि रहित कार्य, गोपनीयता या उपरोक्त सभी, ठीक है। तो कंप्यूटर के सारे कार्य होते हैं, तो डी आंसर इसका बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है, सारे कार्य कंप्यूटर करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन है आपका, डाटा प्रोसेसिंग का क्या अर्थ है, ठीक है। डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ बताना आपको क्या है। तो डाटा का प्रोसेस करना यानी कि आपने डाटा दिया, रे डाटा दिया, आपको उसके बारे में नहीं पता और कंप्यूटर उसको क्या करेगा, प्रोसेस करके आपको यूजफुल इंफॉर्मेशन में, यानी कि उस डाटा को उपयोगी बनाएगा आपके लिए, ठीक है। यानी कि क्या करेगा, ऑप्शन सी बिल्कुल इसका ठीक होगा, ठीक है। डाटा को क्या करता है वो उपयोगी बनाता है आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट। तो इस सीरीज में हम सिर्फ क्वेश्चन करेंगे ताकि आपकी रिवीजन हो जाए। थ्योरी पार्ट हमने अलग से स्टार्ट कर रखा, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कंप्यूटर की, वहां पर हमने चैप्टर वाइज स्टार्ट कर रखा, अगर आपने नहीं देखी है तो, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, सिंबॉलिक डाटा में प्रयोग किया जाता है। सिंबॉलिक डाटा में क्या यूज किया जाता है, अंकों का, अक्षरों का, चिन्हों का, ठीक है। जो सिंबल्स होते हैं आपका, उन सभी में क्या यूज किया जाता है, अंक भी यूज होते हैं आपके, अक्षर भी यूज होते हैं और चिन्ह भी, यानी कि उपयुक्त सभी यूज होते हैं आपके। डी आंसर ठीक होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से कंप्यूटर का गुण नहीं है, ठीक है। पहले हमने पढ़ा था कौन सा गुण है, आप पढ़ना है गुण नहीं है। जल्द निर्णय लेने की क्षमता, ये बिल्कुल गुण है। गोपनीयता, ये भी गुण है। बुद्धिहीन, ये तो गुण इसका नहीं हो सकता, ठीक है, बुद्धिहीन नहीं है तो यानी कि अंडरस्टैंडिंग वो अलग था क्वेश्चन, इसमें क्या है, बुद्धि तो उसमें होती है, ठीक है। विविधता, ये भी क्या है, कंप्यूटर का गुण है। तो जो है आपका सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल ठीक होगा आपका, बुद्धिहीन कंप्यूटर का गुण नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दस, कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो कंप्यूटर लिटरेसी डे आपका कब मनाया जाता है आपको बताना है। तो ये मनाया जाता है दो दिसंबर को, ठीक है, दो दिसंबर को ये बनाया जाता है। नेक्स्ट है विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश, ठीक है। तो सर्वाधिक कंप्यूटर कहाँ पर है वो देश बताना है आपको कौन सा है, तो वो है आपका यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट है कंप्यूटर साक्षरता का अर्थ क्या है। अभी हमने लिटरेसी डे पढ़ा, उसका मतलब क्या होता है आपका कंप्यूटर साक्षरता का। कंप्यूटर प्रोग्राम लिखना, यानी कि अगर आपको प्रोग्राम लिखना आता है तो आप क्या है, साक्षर हैं, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है कंप्यूटर की त्रुटि सुधारना, ये भी नहीं है। तो कंप्यूटर के कार्य साक्षरता की जानकारी रखना, ठीक है, तो ये आपका कार्य होता है कंप्यूटर का, तो ये भी नहीं, बी भी नहीं। कंप्यूटर की कार्य प्रणाली जानना नहीं होता, तो इसका आपका होता है सी, कंप्यूटर का कार्य साक्षर की जानकारी रखना, ठीक है।
नेक्स्ट है डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है, ठीक है, अभी हमने पहले भी पढ़ा था ये क्वेश्चन, उपयोगी बनाना, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा सी, उपयोग के लिए सूचना प्राप्त करना डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है। यानी कि क्या है, यहाँ पर आपका प्रोसेसर होता है, आप रे डाटा दोगे और वो प्रोसेस करके आपको क्या दे देगा, यूजफुल इंफॉर्मेशन देगा, आपको उपयोगी डाटा आपको प्रोवाइड करवा देगा, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14 है, बैंकिंग लेन देन में ईसीएस का अर्थ बताना है आपको, यानी कि जो बैंकिंग लेन देन है उसमें ईसीएस का क्या मतलब होता है आपका, तो इसका मतलब होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस, ठीक है, ECS electronic clearing service, D answer इसका ठीक होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, ठीक है, तो कंप्यूटर जो प्रोसेस है इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, किसको करता है, वो करता है डेटा को, ठीक है। अभी हमने पहले भी पढ़ा, आप कंप्यूटर को क्या देते हो, डाटा देते हो और वो प्रोसेस करके आपको क्या करता है, इंफॉर्मेशन यानी कि यूजफुल उपयोगी आपको प्रोवाइड करवाता है। तो बी आंसर इसका बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, विश्व में प्रथम कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया, ठीक है, तो फर्स्ट सुपर कंप्यूटर का जो निर्माण किया था ये किसने किया था, तो ये किया था सी डैक ने, ठीक है, आपको ध्यान रखना है सी डैक। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर है, ठीक है, तो जो भाभा परमाणु अनुसंधान है इसके द्वारा कौन सा सब सुपर कंप्यूटर है आपका जो विकसित किया गया था, परमपदम, फ्लो सॉल्वर, चिप्स या अनुपम, ठीक है, तो आपका जो आंसर होगा वो अनुपम होगा, जो भाभा अनुसंधान ने स्थापित किया था, ठीक है, विकसित किया था अनुपम। नेक्स्ट है डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया, ठीक है, जो डिजिटल कंप्यूटर है उसका विकास किसने किया था आपको बताना है, तो ये किया था यूएसए ने। यहाँ पर सबसे ज़्यादा कंप्यूटर भी हैं और डिजिटल कंप्यूटर का भी विकास जो विकास किया था ये किसने किया था, यूएसए ने, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने। नेक्स्ट है आईबीएम का पूरा नाम बताना है आपको। आईबीएम क्या है आपकी, एक ये भी पूछा जाता है, एक आपकी क्या है कंपनी है और इसकी जो फुल फॉर्म क्या है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ठीक है, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 20, कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, ठीक है, तो ये तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, बहुत बार पूछा जाता है कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, यानी कि फादर ऑफ कंप्यूटर आपके कौन है, चार्ल्स बेबेज, ठीक है, ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, भारत ने सुपर कंप्यूटर यानी कि परम का निर्माण कहाँ किया था, ठीक है, परम सुपर जो कंप्यूटर है इंडिया का वो कहाँ पर निर्माण किया था इसका, तो ये किया था पुणे में, ठीक है, डी ऑप्शन ठीक है इसका। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22, कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप किससे बनी होती है, ठीक है, तो आईसी क्या होती है आपकी, इंटीग्रेटेड सर्किट होता है आपका, उस जो चिप होती है वो किस चीज़ की बनी होती है आपकी, तो वो बनी होती है आपकी सिलिकॉन की, ठीक है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, संसार का पहला गणक यंत्र कौन सा है? ठीक है, तो पहला गणक यंत्र कौन सा है आपका संसार का? तो सबसे पहले एबेकस आया था आपका, ठीक है, जिसको आप क्या करते थे, मैकेनिकल कंप्यूटर की तरह यूज करते थे कैलकुलेशन के तौर पर, ठीक है। तो पहला गणक इसको मानते हैं हम एबेकस को। नेक्स्ट है हाइब्रिड कंप्यूटर में प्रयोग होता है। तो हाइब्रिड जो कंप्यूटर होता है जिसमें आप एनालॉग और डिजिट और डिजिटल दोनों संकेतों का यूज करते हैं, ठीक है। हाइब्रिड यानी कि मिश्रण होता है आपका दोनों का, तो यानी कि आप एनालॉग संकेत भी यूज करते हैं और एनालॉग भी और डिजिटल भी यूज करते हैं, यानी कि ए और बी दोनों का आप यूज करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किया था। तो माइक्रो जो प्रोसेसर है आपका जो कंट्रोल करता है आपके सभी कार्य को कंप्यूटर के, तो उसका जो आविष्कार किया था किसने किया था ये आपको बताना है। तो ये किया था इंटेल ने, ठीक है। इंटेल आपका क्या है, एक प्रोसेसर है, ठीक है। तो माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किसने किया था, इंटेल ने। नेक्स्ट है आईबीएम है, तो आईबीएम की अभी हमने फुल फॉर्म देखी थी, तो वहां पर मैंने बताया था आईबीएम आपकी क्या है, आईबीएम आपकी क्या है, कंपनी है, ठीक है, international business machine. Next question करते हैं क्वेश्चन नंबर 27, वर्तमान पीढ़ी के प्रयोग कंप्यूटर में प्रयोग होते हैं, ठीक है। अभी जो आपकी पीढ़ी चल रही है उसमें आपके क्या यूज होते हैं, तो वहां पर आपके यूज होते हैं ultra large scale integrated chip, ठीक है। अल्ट्रा लार्ज स्केल आपकी जो चिप होती है वो आपकी यूज होती है वर्तमान पीढ़ी के कंप्यूटर में, ठीक है। नेक्स्ट है संसार का प्रथम प्रोग्रामर किसे माना जाता है, ठीक है। तो संसार का जो प्रथम प्रोग्रामर माना जाता है लेडी एडा अगस्ता को माना जाता है, ठीक है। बी आंसर बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट है अगली पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया, ठीक है। तो अभी जो यूज किया गया, क्या यूज किया गया है, नेक्स्ट आपकी जो जनरेशन आई है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई आपका यूज किया गया है, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी, घरों और व्यक्तिगत कंप्यूटर उपयोग में आने वाला पीसी वास्तव में है। जो आप पीसी यूज करते हैं घरों में, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, यानी कि जो टाइप है आपका कौन से कंप्यूटर का वो आपका टाइप टाइप है, तो वो आपका आता है माइक्रो कंप्यूटर में, ठीक है। जो घरों में हम पीसी यूज करते हैं वो आपका माइक्रो कंप्यूटर की टाइप में आता है। नेक्स्ट है बाइनरी सिस्टम का उपयोग करने वाले कंप्यूटर को कहते हैं, ठीक है, यानी कि जो बाइनरी सिस्टम यूज करते हैं आपके, यानी कि जीरो और वन की फॉर्म में जो आपका यूज करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, डिजिटल कंप्यूटर, ठीक है। सिग्नल की फॉर्म में यूज करते हैं, जैसे ये सिग्नल्स होते हैं उसको हम एनालॉग बोलते हैं, तो डिजिटल यानी कि डिजिटल तो है आपकी zero and one binary form में जो यूज होते हैं उनको हम बोलते हैं डिजिटल, और हाइब्रिड हो गए जो दोनों का यूज करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे छोटा और सबसे तीव्र गति वाला कंप्यूटर कौन सा है? ठीक है, तो सबसे छोटा कंप्यूटर भी आपका कई बार पूछा गया है कौन सा होता है जो सबसे तीव्र गति से कार्य करता है, तो आपका कौन सा होता है? क्वांटम कंप्यूटर होता है। ठीक है, तो कई बच्चे सुपर कंप्यूटर लगाते हैं तीव्र गति देख के, लेकिन यहाँ पर पूछा है छोटा व सबसे तीव्र गति वाला, तो आप लगाएंगे क्वांटम कंप्यूटर। ठीक है, नेक्स्ट है, कंप्यूटर की पांचवी पीढ़ी का प्रतीक है। ठीक है, तो पांचवी जो पीढ़ी है आपका उसका क्या प्रतीक है? वो है आपका सुपर कंप्यूटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर आपका कौन सा था? तो अभी जो आपके एग्जाम फिलहाल हुए थे वहां पर भी ये पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है आपका वो कौन सा है? आपका एनियक। ठीक है, ENIAC, E N I A C, ENIAC है। इसकी फुल फॉर्म भी आप याद रखेंगे, electronic numerical integrated and calculator. ठीक है, तो एनियक आपका क्या है? फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। नेक्स्ट है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के विकास का श्रेय जाता है। ठीक है, यानी कि जो आईसी है किसकी बनी होती है? आपकी सिलिकॉन की बनी होती है, हमने पढ़ा। तो इसके विकास का श्रेय किसको जाता है? ठीक है, तो इसका जो विकास का श्रेय जाता है आपका जाता है चार्ल्स बेबेज को और जे एस को। ठीक है, ए और बी दोनों को इसका श्रेय जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में विकसित सुपर कंप्यूटर नहीं है? ठीक है, तो भारत में जो विकसित नहीं है वो आपको बताना है, तो इससे आपको ये भी याद रखना है। तो भारत में विकसित कौन सा है? तो आपका जो अनूप ये है परम भारत में विकसित है, अनुपम भी भारत में विकसित है, पेस भी भारत में विकसित है। तो नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका विप्रो, ठीक है, ये भारत में विकसित सुपर कंप्यूटर आपका नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में सिलिकॉन वैली स्थित है। तो सिलिकॉन वैली आपकी कहाँ पर है? ये तो सभी को पता होगा जो जीके पढ़ते हैं, बेंगलोर में। ठीक है, नेक्स्ट है, सीडेक का संबंध है। तो सीडेक का जो संबंध है किससे है? ये कंप्यूटर से है। ठीक है, सीडेक का संबंध किससे है? कंप्यूटर से है। नेक्स्ट है, आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपन संभव हो सका है निम्न के प्रयोग से। ठीक है, यानी कि आपके सबसे पहले आपने देखा होगा कंप्यूटर बहुत बड़े-बड़े साइज के होते थे, लेकिन अब जो है आपके कंप्यूटर के छोटे-छोटे साइज आ गए हैं। ठीक है, कहीं भी आप लेके जा सकते हैं, पोर्टेबल हो गए हैं। वो किसके कारण हुआ है? आईसी चिप के कारण हुआ है। ठीक है, इंटीग्रेटेड जो आपके सर्किट होते हैं छोटे आते हैं, तो उसके कारण ये आपका हुआ है। तो ये क्या है? समकलित परिपथ चिप। ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के कारण आपका ये हुआ है। तो बी ऑप्शन आपका ठीक होगा। नेक्स्ट है, पहला कंप्यूटर बनाया था। तो पहला कंप्यूटर किसने बनाया था आपका? तो ये बनाया था चार्ल्स बेबेज ने, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम? फादर ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं।
नेक्स्ट है आईसी चिपों का निर्माण किया था, जो आपकी आईसी चिप है इसका जो निर्माण है ये किसने किया था, ठीक है, किससे किया था ये, सेमीकंडक्टर से, ठीक है। जो इंटीग्रेटेड चिप होती है आपकी, इसमें क्या लगे होते हैं, सेमीकंडक्टर्स आपके लगे होते हैं। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किया था, जो आपका इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है उसका आविष्कार जो है किसने किया था ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपका किया था डॉक्टर एलान एम ट्यूरिंग, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्टी थ्री, Bharat में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था, ठीक है। जो परम कंप्यूटर है, तो अभी हमने किया सीडेक का संबंध किससे है, आपका कंप्यूटर से है। तो भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किसने किया था, सीडेक ने। तो आप याद रखेंगे परम सीडेक। नेक्स्ट है 44, भारत में बना सुपर कंप्यूटर फ्लो सॉल्वर विकसित व डिजाइन किया गया था, ठीक है। जो भारत में बना सुपर कंप्यूटर था फ्लो सॉल्वर विकसित व डिजाइन किया था, किसने किया था ये, ये किया था नाल, ठीक है, बेंगलुरु में। नेक्स्ट है वाणिज्यिक उपयोग के लिए उपलब्ध कराया गया पहला कंप्यूटर आपका था, ठीक है। जो वाणिज्यिक उपयोग के लिए आपका यूज होता था आपका कंप्यूटर, तो वो कौन सा था आपका, तो वो था यूनिवैक, ठीक है, यूनिवैक। इलेक्ट्रॉनिक याद रखेंगे आप एनिएक, और जो वाणिज्यिक उपयोग के लिए उपयोग किया गया था वो था यूनिवैक, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं 46, भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है। अभी हमने बात की थी सीडेक का संबंध किससे है, परम सुपर कंप्यूटर से, तो ठीक है, तो ये भारत का क्या था, सुपर कंप्यूटर, ठीक है। नेक्स्ट है 47, पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में क्या था। जो पहला अंकीय कंप्यूटर आया था उसमें क्या लगे हुए थे आपके, वो आपको बताना है। तो वहाँ पर आपके क्या लगे थे, वाल्व लगे थे, ठीक है। उसके बाद आपके ट्रांजिस्टर्स आए, ठीक है, उसके बाद आपके माइक्रो प्रोसेसर आए, ठीक है, फिर आपकी आईसीज आई, फिर आपके क्या आए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आए, ठीक है। तो आप याद रखेंगे वाल्व लगे थे आपके सबसे पहले। नेक्स्ट है विशेष रूप से डिजाइन किए गए कंप्यूटर चिप जो किसी अन्य डिवाइस के अंदर रहते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, ठीक है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, सर्वर बोलते हैं, चिप बोलते हैं, रोबोट कंप्यूटर बोलते हैं, या फिर एम्बेडेड कंप्यूटर बोलते हैं। तो इसको हम बोलते हैं एम्बेडेड कंप्यूटर, ठीक है। तो जो अंदर लगे होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, एम्बेडेड कंप्यूटर। नेक्स्ट है 49, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महँगा कंप्यूटर है, ठीक है। तो सुपर जो कंप्यूटर होते हैं आपके लैपटॉप, पर्सनल कंप्यूटर, उनसे सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महँगे होते हैं आपके सुपर कंप्यूटर, ठीक है। तो बी आंसर इसका ठीक होगा। नेक्स्ट है को लास्ट क्वेश्चन है आज के पार्ट का, एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टर व अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों द्वारा बने पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कहते हैं, ठीक है। एक आपकी सिलिकॉन की चिप होती है, इसके ऊपर बहुत सारे आपके क्या लगे होते हैं, ट्रांजिस्टर्स लगे होते हैं, आईसीज लगी होती हैं, ठीक है। आईसीज के ऊपर ट्रांजिस्टर्स लगे होते हैं, रेजिस्टेंस लगे होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, उस पूरे सर्किट को उसका नाम बताना है। सभी को पता है उस सिलिकॉन चिप को हम क्या बोलते हैं, आईसी बोलते हैं, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट बोलते हैं, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट। ये सिलिकॉन की आपकी एक चिप होती है जिसमें थाउजेंड्स ऑफ आपके क्या लगे होते हैं, बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स लगे होते हैं और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरण आपके लगे होते हैं, ठीक है। तो इसी के कारण आपका संभव हो पाया है लघु रूप, ठीक है। तो ये थे आज की वीडियो के 50 क्वेश्चन। होप आपको समझ आए होंगे। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.